तो नमस्कार स्वागत है आप सभी संगीत प्रेमियों का PR के मुजिक क्लासेज में तो स्वरग्यान का सबसे important lesson आज मैं आपको देने जा रहा हूँ जिसका अगर आप कुछ दिन regular रियाज करेंगे तो आप जल्दी से स्वरग्यान सीख पाएंगे और स्वरग्यान की मदद से कोई भी गाना या बजन आप कुछ से निकाल पाएंगे तो आईए शुरू करते हैं आज का important lesson सबसे पहले अगर हम सवरों की बात करें तो सभी सुद्ध सवरों में हम ये रियाज करेंगे जो सवर हम प्रियोग में लेंगे वो कुछ इस तरह से होंगे सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा तार सब्तक में सा, रे, गा तक के सवरों का आप प्रियोग कर सकते हैं मंदर सब्तक में नी, धा, और पा इन सवरों का आपको प्रियोग करना है रियाज आपको कैसे करना है इसमें कोई नियम लागू नहीं होता है जो आपके दिल में आए वो स्वर आप लगा सकते हैं और जो आपके दिल में आए वो आप गुन गुना सकते हैं सिर्फ आपको इतना द्यान रखना है कि सा, गा और पा ये तीन इंपोर्टेंस वर होते हैं इनको द्यान में रखते हुए आपको रियाज करना है क्यूंकि अधिकतर गाने और जो बजन होते हैं उनकी शुरुवात इनहीं तीन सोरों से ज्यादातर होती है उठाव भी इनहीं तीन सोरों पे ज्यादा से ज्यादा होता है तो इस बात को ध्यान में रखते हुए आपको रियाज करना है शुरुवात आप गासे कर सकते हैं पासे कर सकते हैं तार सब्तक के साथ से कर सकते हैं या मद्य सब्तक के साथ से कर सकते हैं तहराव हमारा जो रहेगा वो हमारा जो मूल्प सूर है सा उसी पर रहेगा किस तरह से आपको रियाज करना है सबसे पहले आकार में रियाज करना है और उसके बाद में आवाज मिला कर कुछ ना कुछ गुन गुनाना है जो आपके दिल में आए रहाह्र रहाह्र Æ-a-a-a-a, A-a-a-a Ho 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 ho, O ho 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 ho, Ho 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 इस प्रेसे आपको आकार में रियाज करना है किसी भी स्वर को आप दो बार तीन बार या चार बार या इससे भी अधिक बार प्रेस कर सकते हैं किस तरह से इस तरह से भी आप रियाज कर सकते हैं उसके बाद में इनहीं स्वरों पे आपको आवाज मिला कर कुछ ना कुछ गुन गुना ना है किस तरह से गुन गुना सकते हैं राधे कृष्णा ये जरूर नहीं है कि जो स्वर मैं लगा रहा हूँ वही आप लगाएं जैसे मैंने अभी सा, गा, पा, नी, सा इस तरह से स्वरों को लगाया आप चाहें तो सा, नी, रे, सा गा, मा, गा, रे, सा तो कहने का मितलब है इसमें कोई नियम लागू नहीं होता है जो आपके दिन में आए वह स्वर आप लगा सकते हैं और जो आपके दिन में आए वह आप गुन गुना सकते हैं तो किस तरह से रियाज करना है राधे एकृष्णा राधे क्रिष्णा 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 खिस्मौकरिश्णकृष्णकृष्णकृष्णकृष्ण रधेक्रिश्ण सिर्वाथ हम लिए करेंगे याता आरसक्त के साथ से कर सकते हैं और जो ठहराओ है खत्म हमें साथ पर ही करना है इस बात को ध्यान में रखते भी राज करना है आ आ आ आ आ आ आ आ आ जै प्रींग जै स्रीरां जै जे स्री राम जे स्री राम अगर आपकी आवाज तार सब तक के गातक नहीं पहुच पाती है तो आप रे तक कर सकते हैं यहां तक भी नहीं पहुच पाती है तो आप साथ तक भी कर सकते हैं तो कहने का मतलब है कोई नियम नहीं है जो आपके दिल में आ रहा है वो स्वर आप लगा रहे हैं और जो आपके दिल में आ रहा है वो आप गुन-गुना रहे हैं इस तरह से आपको ये लेशन कंप्लीट करना है मैंने सभी सुद्ध सोरों में आपको ये लेशन बताया है और अगर आप 12 सोरों के उतार चडाव को अच्छे से समझ पाते हो तो आप स्वर्ग्यान सीख जाते हो और स्वर्ग्यान की मदद से कोई भी गाना या बजना आप कुछ से निकाल सकते हो तो ये था आज का लेशन कैसा लगा कमेंट करना ना भूले हमसे ओनलाइन पर्सनली स चीखने के लिए आप हमें वाटसेप पर मेसेज कर सकते हैं या कोल भी कर सकते हैं चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आने वाले जो वीडियो जैंकी नोटिपकेशन आपको मिलती रहे मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के जे इंद जे भार